नमस्कार दोस्तो मेरा नाव है लालू और मेरी इस चैनल पे आप से भी को बहुत बहुत स्वागत है जिसका नाव है लालू नेना गया दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके पास एक Instagram एकाउंट है एक से अधिक भी है और आपको अपना Instagram एकाउंट को आपन करेंगे तो देखिए ऐसे आपन हो गया है और यहाँ पे मेरा ही वीडियो आ गया है उसके सबसे पहले तो यहाँ पे आपका DP होगा नीचे में इस DP को उपर में आपको एक बार किलिक करना है तो आपके सामने यह वाला पेज आएगा उसके बाद आपक खुल के आएगा यहां से आपको जो है देखे नीचे में लिखा हुआ पार्शनल डिटेल्स के उपर में आपको किलिक करना है तो आपके सामने यह वाला पेज आएगा उसके सबसे नीचे में ही देखिए अब सबसे पहले आपको पार्शनल डिटेल्स भी यहां से देख सक आपको दचे बाला जो डी अक्टिवेशन या डैलेशन के ऊपर में किलिक करना है उसके बाद आपके सामने यह बला पेज आएगा आपको यहां से अपना आपको facebook एकाउंट भी यह लगा इसलिए नेजर आएगा लिए इस nagyon ईश्टा आथ maximum for my relationships होंगे तो वो भी दिखेगा यहाँ से तो द्याण रखेगा यहां से आप अगर अपना Instagram एकाउंट को डिलेट कीजेगा तो Facebook एकाउंट जो एड होगा वह भी यहां से हट जाए तो यह चीज का भी विसेस द्याण रखेगा उसके आदए Instagram हम account को उपर में click करेंगे आपके सामने ये वाला page जा जाएगा अगर temporary आप delete करना चाहते हैं तो उपर वाले पे deactivate account को उपर में click करेंगे और हमेशा के लिए delete करना चाहते हैं तो यहाँ delete account नीचे वाले पे click करेंगे और continue को उपर में click करेंगे यहां से आप अपना region चुन लेंगे कि आप किसलिए account को जिंदगी से खतम कर रहे हैं यानि निकाल रहे हैं यानि delete कर रहे हैं तो कोई भी अपना एक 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 यहां से चुन लेंगे region तो जैसे region चुन लिए उसके बाद continue को पर में click करेंगे और यहां से फिर से आपको एक बार continue करना है उसके बाद आपको यहां से अपना password को डालना होगा उसके बाद अगर आप password भूल गया है तो यहां देखे नीचे लिखा हूँ आप forget password को उपर में किलिक करके पहले तो आप अपना password को change कर ले और भूल गया है तो नहीं भूले तो password को डालेंगे continue को उपर में click करेंगे तो देखिए मेरा password यहां गलत बता रहा है हमी खुद भूल गया है क्योंकि यूज उतना करते नहीं है तो चलिए सबसे पहले हम forget password करके अपना new password बना लेते हैं याद रहेगा तो देखिए दोस्तो अपना password को हम reset कर लिए है password को नया बना लिए है नया password कैसे बनता है अगर जानकारी नहीं है तो थोड़ा सा बता दे कुछ नहीं अभी जो आप personal details में देखे होंगे mobile नमर या email ऐड़ होगा आप जैसे forget password पे click किजेगा तो अगर mail पे है तो mail पे आपको एक link जाएगा जैसे आप open कीजेगा तो न्यू password बनने का option आजएगा और नहीं तो mobile नमर रहेगा तो mobile नमर पे link जाएगा तो इस तरीका से आप अपना new password आराम से बना सकते है उसका new password बना लिजेगा तो यहाँ पे DGSM new password बना के यहाँ पे डाल दिये हैं उसके एड continue को उपर में click करेंगे उसके बाद फिर से continue को उपर में click करेंगे तो यहाँ से देखें लिखा हुआ है अपना security के तोर पे re-passport फिर से मांग रहा है तो यानि दोबारा password को हमें यहाँ पे डाल देंगे उसके फाइनली आपके सामने यह बला option आ जाएगा तो confirm आप यहाँ से secure हो जाएगे कि आपका account यहाँ से आप अगर delete account को पर में click करेंगे तो आपका account हमेशा अगले delete हो जाएगा लेकिन आपको एक चीज का विशेश धियान देना होगा तो देख लिजे यहाँ पे आप जब भी आप delete कीजेगा उस दिन से लेके आप यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपका यहाँ से समय आपको date मिल जाता है कि आज के date में जैसे हम वीडियो बना रहे हैं आज 8 तारिक है और अगला 7 तारिक यानि एक महिने के अंदर इस एकाउंट को open कहीं भी नहीं करना है लोगिन नहीं करना है नहीं तो अगर बीच में आप 25 दिन के अंदर भी लोगिन कर लिजेगा 26-28 दिन में भी 29 दिन में भी अगर लोगिन कर लिजेगा तो account को आप फिर से जिन्दा कर दीजेगा तो ये विशेश ध्यान रखेगा कि ये एक मेहने के अंदर अपने account को open नहीं करना है नहीं तो ये delete नहीं हो पाएगा आपको मौका मिलता है 30 दिन के अंदर कभी भी आप login किजेगा इस account को तो ये आपका फिर से login हो जाएगा और delete का option जो है वो खतम हो जाएगा तो आपको ध्यान रखना है उसके सारा कुछ अच्छे से समझ गया उसके delete account को open में क्लिक कीजे और इसका कहानी खतम यानि ये delete हो जाएगा तो यवि गुल देखे यहां लिख दिया account मेरा delete हो गया ये log out हो गया दूसरा account जो है मेरा अब जो देखे उसमें DP नहीं था इसमें DP आ गया ये मेरा ही account है और लालू ends नैना तो आप लोग अगर follow नहीं किये होंगे तो Instagram में जागे जरूर से जरूर कीजेगा तो ये ही बिलकुल आसान तरीका था अपने Instagram account को हमेशा के लिए delete कर देने का तो आप अच्छे से समझ गया होंगे इसके साथ साथ आपको अमें ये भी बता दिये कि अगर अपना password भूल गया हो तो new password कैसे बना लिजेगा तो अराम से आप सब कुछ अच्छे से समझ गया होंगे कहीं कोई दिकत है नहीं अगर फिर भी आपको कहीं भी कोई डाउट लगता है तो comment कीजेगा तुरन जवाब देंगे और आपको अगर और भी किसी पर करगा वीडियो चाहिए तो comment कीजेगा ज़रू से ज़रूर बनाने का कोसिस करेंगा उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा और आच्छे से सब कुछ समझे होंगे चलिए मिलते हैं एक अच्छे वीडियो को साथ नेगी दे में तब तक अपने जहत का ख्याल लखेगा और मैं चैनल को भी सब्सक्राब करते हो जाएगा टाटा बाइबाइब